और ить कि मतलब हमारे आस-पास में जो भी मैटर है सो अरसा रहाए अवर शरानिंग मतलब हमारे आस-पास में जो मैटर है So what is matter, सबसे पहली बात होती है, what is matter, okay, matter मतलब ऐसी कोई भी चीज जिसका कुछ mass हो और जो थोड़ी सी जगह घेरे, okay, anything that which occupies space and has mass is called matter, मतलब हमारे आसपास में जो भी चीजे हैं, those are called matter, like हमारे आसपास में air है, तो air क्या है, air जो है different different gases का combination है, उसमें O2 भी है, उसमें CO2 भी है, उसमें nitrogen भी है, उसमें hydrogen भी है, तो हमारे atmosphere में बहुत सारी gases है, वो air है, और हमारे atmosphere में क्या है, और हमारे atmosphere में क्या है, water है, तो water भी क्या है, एक matter है, और हमारे atmosphere पे जो भी चीजे हैं, पेड़ है, पौदे है वो सब कुछ ना कुछ से मिल करके बने है तो वो जिस चीजों से मिल करके बने है चाहे वो छोटा है या बड़ा है Those all are what? Those all are matter मतलब वो सारी चीज़ जो है वो क्या कहलाती है matter कहलाती है तो जो सारी चीज़े हमारे अट्मोस्फियर में हमारे आसपास है वो क्या है matter So that's why the name of the chapter is matter in surrounding our surrounding बचो पहला कुशन लिखिए copy में define matter define matter तो matter define कीज़े पहला कुशन है प्रगती read out what is matter define करो बिटा प्रगती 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 थी हूंट थे विटा प्रगती खुट अट्डगत कुछ आपके आवाज बहुत लेग हो रहे है कोई बात नहीं लक्षमी आप पढ़िये मैटर एनिफिंग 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 विचॉक्रिपाइज परीशन एंट स्कॉल मैटर इन अदर वर्ट अनिफिंग विच्छ मास और वॉल्म माउस, कीबो, डॉग, कैट, काव, पैंसल, फ्री, प्लांट, बिल्डिंग, माउंटें, रिवर, एक्सेक्टर अगर्डिंग तो देर फिसिकल और केमिकल प्रपरटी इन ना इसी कोई भी चीज जो की थोड़ा सा स्पेस घेरती है, जो जगे गेरती है, एन हैसा मास और जिसके पास थोड़ा सा मास होता है वो हर एक चीज जो होती है, वो मैटर कहलाती है, दूशरे शब्दों में, ऐसी कोई भी चीज जिसके पास मास है और वाल्यूम है, उसको आप क्या बोलते हैं मैटर Anything which has mass and volume is called a matter, मतलब ऐसी कोई भी चीज जिसके पास मास है और वाल्यूम है, उसको हम मैटर बोलते हैं For example, chair, table, computer, mouse, keyboard, यह सारी चीजे जो दिख रही हैं, यह सब जो हैं, यह सारी चीजे जो हैं, यह क्या करते हैं, इनके पास थोड़ा न थोड़ा मास होता है और यह हर चीजे जो जितने भी हैं, यह अपने लिए थोड़ी सी जगह occupy करती है, तो यह लोग क्या है matter है, हम भी क्या है matter है, फिर आपके पास सवाल उठता है कि sir matter क्या नहीं है, आप जाना चाहोगे न, कि sir सब कुछ अगर matter है, तो matter क्या नहीं है, कुछ बताओ ऐसा sir जो matter ना हो, for example मैं बोलूँ आपकी feelings, और you can say love, और you can say emotion, तो यह जो चीजे हैं, यह ना तो जगह घेरती हैं, और ना तो इनका कोई मास होता है, मतलब यह किवल भावनाएं हैं, तो यह matter नहीं होती है, and rest all the things which contains some space, जिनमें थोड़ी सी जगह होती है, उनको हम क्या बोलते है, matter बोलते हैं, तो matter कितने type के classify किये गए है, according to the physical and chemical properties, matter can be divided into three types, first is solid, second is liquid and third is gas, let's write the next question, write the properties of matter, अगला question लिखिए, write the properties of matter, okay, matter की properties क्या क्या है, matter की properties क्या क्या है, matter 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 is made up of, is matter, are you sharing your screen, yes, but yes, I am sharing my screen, but it's not visible, okay, once again I sharing, yes, sir, now it is, okay, actually disconnect, yes, okay, अब ठीक है, so, बच्चों भी matter का type पड़ा दी है, तो अब लोग अभी तक PDF से देख रहे थी ना, yes, sir, okay, no problem, now we are talking about the properties of matter, तो properties of matter क्या क्या होती है, matter की properties, पहला, matter is made up of the small particle, matter जो है, बहुत छोटे छोटे पार्टिकल से मिलके बना होता है, बहुत छोटे छोटे पार्टिकल से मिलके बना होता है, matter जो दुनिया का कोई भी matter हो, बहुत छोटे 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 पार्टिकल से मिलके बना होता है, मालो यह गोल्ड है, यह प्योर गोल्ड है, अगर तो यह प्योर गोल्ड के छोटे छोटे पार्टिकल से मिलके बना होगा, तो यहां भी गोल्ड होगा, गोल्ड होगा, होंगे चोटे चोटे जो होंगे यह गोल्ड के एलिमेंट होंगे क्योंकि गोल्ड क्या है प्योर है बट अगर वाटर है तो वाटर छोटे छोटे पार्टिकल से मिलके बना होगा और वह छोटे छोटे पार्टिकल अपने आप में भी वाटर होंगे तो वह वाटर के क्या हों वह वाटर के मॉलिकूल्स होंगे या वाटर के कमपाउंड होंगे यह रिखी यह वाटर है तो वाटर छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलके बना होता है अब गोल्ड के जो मैटर हो अलग होगा और वाटर का मैटर अलग होगा क्योंकि गोल्ड का मैटर सॉलेड होगा और हुए so the element of the water will be a liquid now second point पड़ो बिटा प्रगती थीज these particles are very small in exactly so the particle matter are very small in size and these third point these particles are moving constantly जो पार्टिकल होते हैं न भाफ करते रहते हैं constantly मतलब लगातार लगातार मूव करते रहते हैं अब मैं आपको तीनों के motion के बारे में बताता हूं कि तीनों के motion कैसे होते छो देखे अगर आपके पास gas वाला matter है तो इसके atoms जो gas के जो matter particle होते हैं बहुत तेजते जो motion करते हैं बहुत लंबे-लंबे भागते हैं बट अगर आप बात करेंगे liquid की तो liquid के particle बहुत slowly slowly move करते हैं और अगर आप solid के particle की बात करें solid के particle जैसे gold हो गया iron हो गया silver हो गया तो बिटा इसके जो particle होते हैं वो अपनी जगह में बैठके just vibrate करते हैं आंगे पीछे आंगे पीछे आंगे पीछे आंगे पीछे वाइड करते हैं पट यह बात जानके रखिए कि चाहे कोई साभी matter हो उसके particle आपके बट क्या होंगे वो move करेंगे समझ मैं है बच्चों के नहीं है बताओ so these particles are moving continuously okay next is so these particles are moving continuously यह वाली बात होगी अब अगली बात करते हैं देखिए next point क्या है these particles have spaces between them जी हाँ हर particle में matter में जो matter particle होते हैं उनके बीच में देखो मैंने ऐसा तो नहीं बनाया न मैंने कैसा बनाया मैंने थोड़ा थोड़ा gap बनाया अगर मैं gap नहीं बनाता तो क्यासे होते अगर मैं gap नहीं बनाता तो आपको जो मैं diagram बनाया हूँ यह कैसा दिखाई देता अगर मैं gap नहीं बनाता तो आपको यह diagram इस तरीके का दिखाई देता जो कि gap नहीं होता बट मैंने gap दिया है इसलिए आपको यह थोड़ा-थोड़ा gap दिखाई दे रहा है तो मेरे कहने का मतलब क्या है कि इन particle में हलका सा gap हुआ करता है इन matter particle में जो होता है न यह gap maintain करके चलते है metal particle सारे चाहे वो liquid हो चाहे solid हो चाहे वो gas हो नेक्स particle of matter attract each other because of force of attraction जी हाँ matter के सारे particle एक दूसरे को attraction force से खीच के रखते है अगर खीच के नहीं रखते तो क्या होता water के molecule में एक molecule water इधर हो जाता एक water का molecule इधर हो जाता और ऐसा होता तो कभी भी खूब सारा पानी बनी नहीं सकता था बट पानी पानी के साथ खूब सारा मिलके पानी बनाता है मतलब matter के सारे particle एक दूसरे को क्या करते है चिपका करके रखते हैं खीच करके रखते है so particle of the matter attract each other because of force of attraction बोलो समझ में आया बच्चों जो matter के particle होते हैं वो एक दूसरे को force of attraction की वज़े से एक दूसरे से attach रहते हैं एक दूसरे से बंधे रहते हैं जैसे example के लिए आप गोल्ड लेने जाते हो तो गोल्ड आपको किस फॉर्म में मिलता है powder में तो मिलता ही ना है ना आप गोल्ड लेने जाते हो iron लेने जाते हो आपको क्या मिलता है एक पूरा का पूरा gold बार मिलता है या iron का बार मिलता है तो क्या होता है वो बार क्यों बना होता है because gold के particle एक दूसरे को आपस में well अच्छे से force लगा के एक दूसरे के साथ joint रहते एक दूसरे के साथ वो connect रहते because of force because of interatomic force okay so particle of matter attracts each other because of force of attraction समझ में आ गया बच्चो बोलो समझ में आया की नहीं है hello clear प्रगती clear की not clear okay okay now we're talking about experiment some experiments are there example first experiment of pollen grains okay pollen grains the key experiment of pollen grains if we suspended extremely small pollen grains in water and see through microscope we found that the tiny particle of the water do not of the vertical do collisions with the pollen grains due to these collisions pollen grains move slightly ये experiment बताया गया है कि अगर आप जो है अगर आप पॉलें ग्रेंस आप लग जानते हो क्या होता है कि नहीं जानते बताओ yes sir हाँ तो अगर अगर आप पॉलें ग्रेंस बिना किसी काराण के slightly अपनी पोजीशन से हिल करके कहीं और पोहुंच जाता है कहीं दूसरी जगे पोहुंच जाता है तो ये क्या बता रहा है बच्चों ये ये बता रहा है कि पानी में मैटर पार्टिकल होते हैं और वो वाटर के मैटर पार्टिकल पॉलेंस को दक्का देते हैं और उस धक्के की वज़े से ये थोड़ा सा क्या हो जाता है डिस्प्लेस हो जाता है एना उस धक्के की वज़े से ये थोड़ा सा slightly move हो जाता है so it is written here that if we suspend extremely small pollen grains in water and see through the microscope we found that the tiny particle of the water do collisions with pollen grains मतलब जो water के छोटे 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 पार्टिकल होते हैं जिनको हम water का matter बोलते हैं वो क्या करते हैं वो collision करते हैं next point due to these collisions pollen grains move slightly in collisions की वज़े से pollen grains जो होते हैं move हो जाते हैं तो बस experiment पूरा हो गया second point mixing of ink with water mixing of ink with water तो ink की mixing होते हैं water के साथ if we put a drop of ink in water we see that initially ink is present on the small portion of water and after some time ink is spread all over in the water that this happens because the tiny particle of water collide with the tiny particle of ink due to these collisions particles of water and ink mix with each other अगर आपके पास आपने घर में dye करते हैं लोग blue नील डालते हैं तो जैसे ये आप डालते हो ये थोड़े दिर बाद अपने आप पूरे water में फैल जाता है पूरे water में ये इंक होगा या blue dye होगा ये फैल जाएगा इसका मतलब क्या हो रहा है इसका मतलब ये दोनों आपस में टकरा रहे हैं जिसके कारण particle अलग-अलग जगों पर distribute हो जाएगा और साथी साथ आप ये भी कह सकते हो कि ये क्या कर रहे है ये move कर रहे है जो हमने पढ़ा कि particle जो होते है वो move करते है बो समझ में है बच्चो की नहीं है ये सर अब आप मेरे से सवाल करोगी कि सर ये बता दो हमें कि इनकी motion जो होती है particle की इनको matter बोलते हो इनकी motion को हम क्या कहते है पिटा actually इन particle की motion की कोई direction नहीं होती है इसलिए इनके motion को हम क्या बोलते है these type of motions are called brownian motion so from the above two experiment it is proof that matter is made up of the particle and particle do brownian motion समझ में आ गया बच्चो की नहीं आया ओके matter जो है particle से मिलके बने है चोटे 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 और particle की motion को कौन सा motion बोलते है brownian motion clear हुआ की नहीं हुआ ओके brownian motion का नाम क्यों पड़ा आप जानते होगे ने एक बहुत अच्छे फिज़ बायोजिस्ट भी थे Robert Brown Robert Brown है ना इन्होंने बायो में भी I think कुछ काम किया था है ना Robert Brown ने शायद cell अगरे को जी तो बिटा ये जो Robert Brown थे इन्होंने motion के बारे में बताया था कि random moment होता है पॉलन ग्रेन का moment इन्होंने सबसे पहले देखा था माइक्रोस्कोप में ओके तो इसलिए उन्होंने वहां पर पॉलन ग्रेन की moment को देख करके एक नाम दिया motion का that is called अपने नाम अपने नाम के आधार पर अपने नाम के बेसेस पर उस motion को इन्होंने नाम दिया क्या नाम दिया Brownian motion Brownian Yes, exactly So, written here Mr. Robert Brown Mr. Robert Brown I Scottish Botanist Okay, जो Robert Brown थे वो Botanist थे Mr. Robert Brown I Scottish Botanist Scottish Botanist observed the random moment of the pollen grains in water in 1827 में इन्होंने water में पॉलन ग्रेन का motion देखा This moment of the particle is called Brownian motion जो पार्टिकल का ये moment था इन्होंने इसका नाम दिया Brownian motion Okay आपने भी देखा है बच्चों Brownian motion आप सभी ने तक्रीबन Brownian motion देखा है कहां देखा है आपने देखा होगा बच्चों की जब कभी घर में आप जो है आपके घर में मानलो किसी सुराक से या किसी स्लाइट से अंधेरा कमरा है या कभी खिड़की थोड़ा सा खुली हुई है तो देखा होगा लाइट आती है और उस लाइट में आपको देखा होगा dust particle move करते दिखाई देते हैं कोई यहां जा रहा होता है कोई वहां जा रहा होता है फिर आप क्या करते हो फिर आप उसको मार देते हो dust particle को कुछ चेल लेते हो और उनको जोर से डिस्टरब कर देते हो, तो फिर देखे होगी, वो मोशन बढ़ जाती, ये बड़ी रेंडम रैपिड मोशन हो जाती, उल्टे पुल्टे और तेजी से भागने रगते हैं, पहले तो भागी रहते हैं चारे, और कभी देखा आप लोगों ने ने की नहीं दे येस, तो डस्ट क्यों मूव करते हैं, डस्ट क्यों मूव करते हैं, लेकि डस्ट में क्या होता, डस्ट किसमें मूव करती है, यहां से मानलो लाइट आ रही है, तो यहां पर आपको डस्ट दिखाई दी कि इतने एरिया में, तो इतने एरिया में किसके किसके पार्टिकल है एक तो air के particle है जिसमें different gases हैं और एक तो dust के particle है तो क्या होता बच्चों कि air के particle लगातार dust के particle से टकराते हैं और उस टकराने के कारण वो continuously motion करते रहते हैं तो क्या कह रहा हूँ मैं कि dust के particle air के particle से लगातार टकराते रहते हैं और टक्राने के result में वो क्या करते रहते हैं, motion करते रहते हैं, तो यहां पे लिखा है, similarly, smoke also moves randomly because of the random moving particle of air collide with the smoke particle again and again, okay, done, बच्चो, clear आगया, brownian motion, Yes, okay, अब इस brownian motion का एक बहुत बड़ा फायदा है, बच्चो, इस brownian motion की वज़े से बहुत बड़ा फायदा है, आपने घर में कभी कमरे में अगर बत्ती लगाई हो, तो एक कमरे में आप अगर बत्ती लगाते हैं और उसकी खुश्बू पूरी building में सुगाई देती है, या ब वाहर तके स्मैल आती है कि नहीं आती है, यह ऐसा हूं, तो ऐसा क्यों होता है बेटा, विकाउज अगर बत्ती के जो पार्टिकल होते हैं, वो randomly rapidly move करते हैं, और वो move करते करते करते, air के पार्टिकल से टकराते हैं टकराते हैं और टकरा करके फाइनली बहुत दूर तक चले करेंगे आपको वहां तक उसकी इस मेल आईगी समझ में आया बच्चों की नहीं तो जब आप परफियूम लगा करके आते हैं तो भी आपके साथ होता आप पर्फ्यूम लगाते तो पर्फ्यूम की जो इसमेल होती ना ब्राउनियन मोशन के काड़ी यह दिखिए पर्फ्यूम यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है दिखरा बच्चो पर्फ्यूम के यह दिख रहा है इसका फ्यूम निकल रही पर्फ्यूम की दिख रही बच् मालो देख लो बच्चो ये किसके पार्टिकल है ये आपके हैं परफ्यूम के पार्टिकल है और एर के पार्टिकल देखो ये ब्लैक कलर के एर के पार्टिकल है ये एर के पार्टिकल है तो बच्चो क्या होता है ये ये जो पार्टिकल एर के हैं और ये परफ्यूम के एक red particle के साथ लड़ेगा तो क्या होंगे ये टकराएंगे जब ये दोनों तो ये दोनों एक दूसरे से काफी दूर दूर चले जाएंगे एक यहाँ पहुच गया एक यहाँ पहुच गया तो पता चला ये चलते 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 इधर पे आ गया इतना दूर आ गया देखो तो अब इतना दूर जब ये आ जाएगा इतना दूर जब ये आ जाएगा बिटा तो क्या हो जाएगा ये जो परफ्यूम की smell थी इस point पर भी आपको smell detect होगी बोलो होगी कि नहीं होगी हाँ तो इस वज़े से perfume की smell आपको दूर दूर तक मिलती है so this is called a smelling is spreading of a smell huh so for a look at the app when we spread a perfume for a bita Prakati are you there okay when we spread perfume tiny particles of air collide with tiny particles of perfume which is liquid due to these collisions particles of perfume spread in the air that's why we feel the smell of perfume exactly yes exactly so क्या होता है कि यह जो पर्टिकल होते हैं पर्फ्यूम के वह एर के पर्टिकल के साथ टकराते हैं और टकराने के कान में मुवमेंट होती है और मुवमेंट होगी बहुत दूर पहुँच जाएंगे तो पर्फ्यूम आपने यहाँ पर इस्प्रे किया है और इसकी खुश्बू काफी दूर तक मुझे सुंगाई देगी okay smell होगी spreading of a smell proves that the matter is made up of the tiny particle and moving rapidly जी हाँ तो इससे पदा चलता है spreading से की particle जो होते हैं वो क्या करते हैं move करते हैं कोई सुंगा ही देगी smell इधर भी आपको smell मिलेगी इधर भी आपको smell मिलेगी मतलब हर जगे पर आपको smell मिलेगी इसका मतलब जो particle होंगे वो किसी एक direction में move नहीं होंगे वो हर direction में move होंगे and this thing is called randomly सावज में आ गया बच्चों आइक क्लिएर हो गया Yes ओके अब देखें आप कभी पानी में sugar अगर mix करते एं एक और एक única experiment देखते हैं अगर आप कभी पानी में शुगर मिक्स करते हैं तो बताइए केवल थोड़ा सा हिस्सा मीठा होता है कि पानी का पूरा हिस्सा मीठा होता है केवल नीचे वाला हिस्सा मीठा होगा कि पूरा का पूरा मीठा हो जाएगा मिक्स करोगे तो Yes, whole water becomes sweet पूरा का पूरा जो पार्ट है वो क्या हो जाएगा मीठा हो जाएगा इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि शुगर के जो पार्टिकल थे वो हर जगए मूव करके चले गए है हर जगए मूव करके गए है और उन्हें जहां पर जगए मिली है जगह किसके बीच के पानी के दो मॉलिकुल के बीच में जगह मिली है वहाँ पर जाकर के कौन बैढ़ गया है वहाँ पर जाकर के एक सुगर का मॉलिकुल जाकर इन दोनों के बीच में बैढ़ गया है तो यह पानी का मॉलिकुल थे दोनों, वाटर के थे बीच में जगह मिल गई तो कौन बेढ़ गया? सुगर के मॉलिकूल जाकर के बेढ़ गया ओके, so let's talk about the experiment with sugar and water सुगर और water के experiment की बात करते हैं पॉइंट नमबर वन टिक बीकर इन विच फिल्ड विद दा वाटर अड़ अड़ सुगर इंटो दा इट we see that the marking of the water in a beaker increases जी हाँ, जैसे ही शुरुबात में आपके पास beaker रहेगा, पानी इतना रहेगा और जैसे ही आप इसमें sugar डालोगे तो आपका water जो level होगा वो rise करने लगेगा, मतलब water पहले जितने था उससे बढ़ जाएगा क्यों बढ़ जाएगा, क्योंकि जैसे आप sugar ला रहे हो, तो sugar क्या होगी, space लेगी तो sugar के space लेने के कारण water का level change हो जाएगा, yes keep, we see that the marking of the water in the beaker increases keep stirring the solution after some time sugar dissolve in the water and level of the water comes down to the original mark अब आप क्या करो, इसको यहाँ पर इसको चमच रखके घुमाना सुरू करो water को stir करना सुरू करो है न, जैसे आप bon vita डाल करके घुमाते हो न, तो आप क्या करो, यहाँ पर चमच डाल करके इसको stir करना सुरू करो तो आप देखो कि जो बढ़ा हुआ लेवल था, वो वापस नीचे आ जाएगा, पानी का मतलब पानी फिर से अपनी ओरिजिनल जगह पे आ जाएगा अब आप सुच रहे होगे कि सर पानी ओरिजिनल जगह पे क्यों आ जाएगा, क्योंकि शुरुआत में जब आपने शुगर डाली थी तो शुगर एक अठा सॉलिड फॉर्म में नीचे आके बैड़ गई थी, और उसने अपना इस्पेस ले लिया था, और पानी को ऊपर फि बैड़ जाती है, उसमें जाकर के सुगर स्पेसिंग के बीच में बैड़ जाती है, इस वज़े से आपको ये सुगर बैड़ जाती है, इस वज़े से आपका वाटर जो होता है, स्वीट हो जाता है, मतलब स्पेसिंग यहां ले ले लेती है, और जैसे ये सुगर बीच बी येस बिटा एक्स्प्लेन इट अगेन ओके देखे शुरुवात में आपने पानी में सुगर मिलाई तो जैसे ही आप सुगर मिलाओगे वाटर लेवल इंक्रीज हो जाएगा बट जैसे ही आप इसको घुलाना शुरू करोगे इसको घुलोगे तो वापस से वाटर लेवल डिक्रीज हो जाएगा मतलब पानी जितना था उतने पे ही आ जाएगा ऐसा क्यों होता है क्योंकि जैसे दो वाटर के पार्टिकल है उनके बीच में जैसे जैसे ये शुगर घुलेगा तो शुगर जाकर के water particle के बीच में जो जगह होती वहाँ पे बैठ जाएगा समझ में आया कि नहीं आया तो पहले जो water के particle थे उनके बीच में जो जगह थी वो खाली थी तो खाली थी तो उसका कोई उज नहीं हो रहा था अब जाकर के जैसे जैसे ये लोग जगह ले लेंगे तो वो खाली जगह का इस्तेमाल हो जाएगा और उस इस्तेमाल होने के करण तो जो मतलब बच्छों water की बज़े से molecule जा रहे हैं और उस molecule की जाने की वज़े से आपका जो शेप होगा पानी का सुरी जो लेवल होगा वो वापस रिशेप हो जाएगा एक बार फिर से वो नीचे हो जाएगा बोलो आप समझ में आया है तो हमने यह स्परीमेंट से क्या देखा कि जो मैंतर हॉता है वो चोटे छोटे ने पर्टिकल से मिलके बना होता है घप होता है उनकी बीच में जगह ले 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 लेते हैं तो वो पर्टिकल इसमें चले आते हैं So there is a space between these particles तो दो चीजे हो गई चलिए अब सभी लोग आप मुझे जहां तक मैंने कराया है यह आप लोग नोट्स ओपन करके यहां तक मेरे को लिख करके अभी ग्रूप में भेजिए